पूरे फिलिस्तीन में यानि वेस्ट बैंक और गाजा में साथ अक्टूबर के बाद से अब तक कुल सत्तर हजार लोगों को या तो मार चुका है या खायल कर चुका है या इमारतों के मलबे में दफन कर चुका है ऐसी स्थिती में जब इसरेल एक तरफा युद्ध करके फिलिस्तीन की धजियां उड़ा रहा है तो फिलिस्तीन के अंदर फिलिस्तीन के लोगों में एक जुटता और एकता देखनी चाहिए थी लेकिन वेस्ट बैंक के अंदर फिलिस्तीनी आपस में खून खराबा कर रहे है दरसल फिलिस्तीन के कुछ लोग इसरेल के लिए जासूसी करते पकड़े गए इसके बाद वेस्ट बैंक के अंदर हालात बेकाबू हो गए जंगल राच सा कायम हो गया और एक साथ दो लोगों को फांसी पर लटका कर एक उचे बिचली के खंबे पर लटका दिया गया इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल है इसरेल के अखबार टाइंपस ओफ इसरेल ने इस वीडियो पर पूरा समाचार छापा है और घटना को सही बताया है इसरेल और फिलिस्तीन के नक्षे को अगर देखें तो मुक्षी रूप से तीम खिट्र दिखाई देते हैं जेरुसलम के आसपास का हिस्सा वेस्ट बैंक है इसरेल के दक्षन में गाजा पट्टी है गाजा पट्टी में करीब 22 लाख फिलिस्तीनी रहते हैं वेस्ट बैंक के अंदर करीब 27 लाख फिलिस्तीनी रहते हैं और इस्रेल की मुक्ष भूमी में करीब 20 लाख अरब और फिलिस्तीन मूल के लोग रहते हैं। लेकिन इन तस्वीरों में क्या है ये आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन पहले आपको इस्रेल के उन दो जासूसों के बारे में बताते हैं जो फिलिस्तीनी मूल के थे। ब्रिगट ने 31 साल के हमजा मुबारक को मार दिया। इसके अलावा 29 साल के आजम जुबरा को भी मार दिया है। अब देखिए तस्वीर नमबर पन। इस तस्वीर में इस्रेल की खुफिया एजेंसी के एजेंट 31 साल के हमजा मुबारक और 29 साल के आजम जुबरा को मार दर सड़क पर फिरिग दिया दिया। और इन दोनों की लाशों के चारों तरफ फिलिस्तीन की अल, कुद्स, ब्रिगट के लड़ा के जश्न मना रहे हैं और अलाहू अक्बर के नारे लगा रहे हैं। तस्वीर नमबर 3 इसरेल के खुफ्या एजेंट हमजा मुबारक और आजम जुबरा को एक बिजली के खंबे से उंचाई पर लटका दिया है। ताकि फिलिस्तीन के लोग ये देख सकें कि इसरेल के लिए जासूसी करने का अन्जाम क्या हो सकता है। दरसल वेस्ट बैंक की अलकुद्स शहीद ब्रिगट ने इन दोनों पर आरोप लगाया था। कि इनोंने इसरेल के लिए जैनिन में जासूसी की जिसकी वज़ा से वेस्ट बैंक के छे आतंकवादी इसरेल की सेना के शिदार हो गए। यानि अगर देखा जाये तो एक तरफ गाजा पट्टी में एक मुर्दा शांती चाही होई है। के अंदर मौझूद इसरेल के सैनिकों से मुलाखाद की। साथ अक्टूबर के बाद ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के बाद पहली बार ने तन्याहू घाजा पट्टी के अंदर गए थे। और उन्होंने अपने इसरेल के सैनिकों को ये संदेश दिया कि युद्ध पूरी तापत से लड़ा जाएगा और हमास के अंतिम आतंकी तक युद्ध लड़ा जाएगा। इसरेल ने घाजा पट्टी के अंदर संघर्श विराम कर दिया है। इसरेल अपनी अर्फोर्स के माध्यम से घाजा पट्टी पर बंबार्डिंग करता रहा। तब तक इसरेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का आंकडा लगभग इस्थिर रहा। लेकिन जैसे इसरेल ने अपना ग्राउंड आपरेशन शुरू किया। इसरेल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गए। लेकिन अब जो समाचार फिलिस्तीन के अकबार में छप रहे हैं। उससे ऐसा लग रहा है कि इसरेल की सेना और इसरेल की सरकार इसरेल के सैनिकों की मौत के आंक्रों को छुपा रही है। फिलिस्तीन क्रोनिकल नाम के एक अकबार में इसरेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इसरेल के सैनिक कबरिस्तान यानि वो जगह जहां पर इसरेल के सैनिकों को दफन किया जाता है। उस जगह के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूच का एक इंटर्व्यू छापा है। इस इंटर्व्यू में इसरेल की मिलिटरी सिमेट्री के डिरेक्टर डेविड वार्नर ने कहा है कि इसरेल के अंदर हर घंटे एक इसरेली सैनिक का शव कबरिस्तान में दफन होने के लिए आ रहा है। इस इंट्रिव्यू को फिलिस्तीन और अरब देशों के आखबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इस्रेल के सेनिकों के मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज़ादा है जेरुशलम के पश्चमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहां पर इस्रेल की सेना में काम करने वाले सेनिकों को दफनाया जाता है Middle East Monitor नाम की एक और न्यूस वेबसाइट में इस कब्रिस्तान के डिरेक्टर डेविड ओरेन का बयान चपा है कि पिछले 48 घंटे में 50 इस्रेली सेनिकों को दफनाया गया है यह चौका देने वाली बात है क्योंकि इस्रेल ने दावा किया है कि 7 अक्टूबर से अब तक इस्रेल के करीब 400 सैनिक मारे गए हैं इन में से करीब 80 सैनिक गाजा के ग्राउंड ओपरेशन में मारे गए हैं लेकिन फिलिस्तीन के अक्बारों का दावा है कि ग्राउंड ओपरेशन में इस्रेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या आधिकारिक आंकड़े से कहीं ज्यादा है अगर इस्रेयल के मिलिटरी सिमेट्री यानि सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर डेविड वारेन के आंकणों को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर गंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इस्रेयल के ग्राउंड ओपरेशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे अगर इस्रेयल के सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला दावा ये करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हिजबुल्ला के 80 लड़ा के मारे गए हैं जबकि इस्रेल के करीब 10 सैनिक मारे गए हैं जबकि हिजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सर्वोच शिनेता खामने भी ये बयान जारी कर चुके हैं इस्रेल के ज्यादा सैनिक मारे गए हैं लेकिन इस्रेल आंखणों को शुपा रहा है अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि क्या वाकई में इस्रेल की सेना अपने मारे गए सैनिकों के आंखणों को शुपा रही है इस्रेल की सेना प्रोपगेंडा वार में हमेशा आगे रहती है आज भी इस्रेल के और हमास के युद में अगर देखा जाए तो हमास के पक्ष में बात करने वाले घाजा पटी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है गाजा पट्टी के अंदर लगातार हुई बंबारी में अब तक करीब 45 पत्रकार मारे जा चुके हैं जो फिलिस्तीन के मुद्टे को कवर कर रहे थे अब ऐसी इस्थिती में गाजा के संचार तंद्र पर इस्रेल का 75 प्रतिशत कपजा है और इस्रेल जो चाता है वही सूचना गाजा के बाहर निकलती है क्योंकि गाजा के अंदर इस्रेल की सेना अपनी भकड को मजबूत कर रही है और जहां तक इस्रेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का सवाल है तो यहां पर ये बात भी जाननी जरूरी है कि इस्रेल डिफेंस फोर्स खुद को एक सुपीरियर आर्मी यानि सर्वश्रिष्ट सेना की तरब प्रस्तुत करती है और ऐसे में वो कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने सैनिकों की मौत के ऐसे आंख्रे पेश करे जो दुश्पनों के मुकाबले ज़्यादा हो